बीते 14 फरवरी से दिग्रस नगर पालिका के प्रांगण में पेंशन सहित विभिन्न मांगों के लिए सेवानिवृत्त कर्मचारियों द्वारा श्रृंखलाबद्ध अनशन शुरू किया गया था, जो कि 28 फरवरी को समाप्त हुआ। पालिका प्रशासन द्वारा लिखित में आश्वासन मिलने के बाद पूर्व राज्य क्रीड़ा मंत्री संजय देशमुख के हाथों इन सेवानिवृत्त कर्मचारियों का अनशन छुड़ाया गया।
पालिका प्रशासन द्वारा लिखित में आश्वासन मिलने के बाद पूर्व राज्य क्रीड़ा मंत्री संजय देशमुख के हाथों इन सेवानिवृत्त कर्मचारियों का अनशन छुड़ाया गया। मालूम हो कि सेवानिवृत्त उपदान, सातवें वेतन आयोग का पहला और दूसरा हफ्ता, शेष अवकाश, डीए एरियर्स आदि सहित समय पर पेंशन मिलने जैसी विभिन्न मांगों को लेकर इस अनशन की शुरुआत की गई थी। मालूम हो कि लिखित में दिए गए आश्वासन में कहा गया है कि फिलहाल पालिका प्रशासन की आर्थिक स्थिति कमजोर होने से जैसे जैसे निधि उपलब्ध होगा वैसे वैसे उक्त मांगों को पूरा किया जाएगा। बहरहाल सेवानिवृत्त कर्मचारियों को इस अनशन को पूर्व सत्ताधारियों से कोई खास समर्थन मिलता नहीं दिखा, जबकि पूर्व राज्य मंत्री संजय देशमुख ने इन उम्रदराज सेवानिवृत्त अनशनकर्ताओं से समय समय पर मिलकर उनका न सिर्फ मनोबल बढ़ाया बल्कि पुरजोर तरीके से इन अनशनकर्ताओं का समर्थन किया। बहरहाल सेवानिवृत्त कर्मचारियों को लिखित में आश्वासन दिया गया तो है, लेकिन अब देखना होगा कि आगामी दिनों में पालिका प्रशासन अपने आश्वासनों पर कितना खरा उतरता है। BCN news के लिए दिग्रस से जुबेर खान की रिपोर्ट।